How to change Instagram name, Instagram name change problem 40 days. आप सबसे पहले प्रूफ के साथ देखना, अभी आपके सामने मैं यहाँ पे जो इस name change करने वाला हूँ। अब मुझे प्रॉब्लम आ रही है, आप देखना यहाँ पे मैं जाता हूँ एडिट प्रोफाइल के ऑप्शन पे। उसके बाद देखो यहाँ पे मैं मेरा जो एक नेम यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक नेम ऐड कर दिया। आप यहाँ पे मैं ओके के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ तो देखो यहाँ पे जो मेरा नेम जो है सक्सेसफुली यहाँ पे जो चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं प्रूफ के साथ। How to change Instagram name, Instagram name change करते समय 40 days वाली प्रॉब्लम आती है। 40 days आपको यहाँ पे जो है 40 days वेट करना पड़ता है। ऐसे में आप ये प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, इस पे इस प्रॉब्लम से आप झेल रहे हो, तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करना है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। How to change Instagram name, Instagram का name change kaise करना है बीता 40 days के, ठीक है। अगर आप भी चाहते हो, आपको ये प्रॉब्लम आ रही है, सबसे पहले मैं यहाँ से इंस्टाग्राम को बैक कर देता हूँ, ठीक है। आप इंस्टाग्राम को बैक करने के बाद अभी आपको ये प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले तरीका क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद मैं आपको दूसरा तरीका भी बताऊँगा। आप आपको यहाँ पे क्या आता है ध्यान से देख लो। यहाँ पे बताया जाता है कि you can't change your name right now because you change with twins within 14 days, you can ever remove your name at any time. मतलब कि इनका कहने का होता है कि आप यहाँ पे बिना 14 दिन के बाद जो है, यहाँ पे इनका एक रूल है, 14 दिन के बाद आप जो है इंस्टाग्राम का name change कर सकते हो। अगर आपने यहाँ पे नेम को चेंज किया है तो उसके बाद आपको 14 दिन के बाद जब चाहे तब आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, इनका ये कहा जाता है, ठीक है। अब आपको यहाँ मैं कैसे बताता हूँ, अगर आपका इंस्टाग्राम का name change करना है तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको सबसे पहले इंस्टाग्राम ओपन करना होगा। इंस्टाग्राम ओपन करने के बाद प्रोफाइल पे चले जाओ, यहाँ पे आप जाओ, यहाँ पे आ जाने के बाद 3 डॉट मिलेगा, जस्ट यहाँ पे आपको 3 डॉट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप 3 डॉट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद बहुत सारी वीडियो देखा होगा, लेकिन ये 100% वर्किंग वीडियो है, देख लेना। अभी यहाँ पे यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आप सभी को क्लिक करना है। आप इस सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जस्ट आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाएगा, बहुत सारी सेटिंग्स आ जाएगी। यहाँ पे सबसे पहले नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, सबसे नीचे चले जाना है। नीचे जाने के बाद मिल जाएगा आपको हेल्प का ऑप्शन, इस हेल्प के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। आप जैसे हेल्प के ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको मिल जाएगा बहुत सारी यहाँ पे जो है रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, अकाउंट स्टेटस, बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आप आपको क्या करना होगा, यहाँ पे रिपोर्ट ए प्रॉब्लम के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो है सेटिंग यहाँ पे जो ये ऑन रहेगा आप सभी का, इसको टर्न ऑफ कर लो। आप इसको टर्न ऑफ करने से पहले सबसे पहले उसका आपको एक स्क्रीनशॉट लेके रखना चाहिए, मतलब कि आपको जो प्रॉब्लम आ रही है ये वाली प्रॉब्लम, इसका आपको स्क्रीनशॉट लेना चाहिए, ठीक है। मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। आप, आप सभी को भी यहाँ पे जो इसका जो स्क्रीनशॉट ले लेना चाहिए, ठीक है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेने के बाद अब जस्ट यहाँ पे आपको क्या करना होगा, मैंने इसका एक स्क्रीनशॉट ले चुका हूँ तो यहाँ पे आ जाता हूँ। और यहाँ पे आ जाने के बाद अब जैसे मैंने स्टेप बताया था सभी स्टेप को फॉलो करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा, रिपोर्ट ए प्रॉब्लम, ठीक है। आप रिपोर्ट ए प्रॉब्लम के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएंगे, तो नीचे आपको देखने को मिलेगा इंक्लूड एंड कंटिन्यू, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है।
आप क्लिक करने के बाद रिपोर्ट ए प्रॉब्लम और कुछ इस तरीके से नोटिस का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। नीचे आपको अपलोड का ऑप्शन मिलेगा। अब यहाँ पे आप सभी को क्लिक करने के बाद जस्ट आपको जो मैंने स्क्रीनशॉट लेने के लिए बोला था, यानी कि आपको जो प्रॉब्लम आती है 14 days वाली, उस स्क्रीनशॉट को यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। आप ये प्रोसेस करने से पहले आपको वो स्क्रीनशॉट आपको रख देना चाहिए स्क्रीनशॉट करके, ठीक है, जो प्रॉब्लम आ रही है 14 days वाली। यहाँ पे मेरा फ़ोटो जो है सेलेक्ट हो चुका है, जो प्रॉब्लम आ रहा था। उसके बाद दोस्तों आप सभी को यहाँ पे क्या लिखना होगा, जस्ट यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे क्या लिखता हूँ। तो आप सभी को यहाँ पे क्या लिखना होगा, यहाँ पे देख सकते हो team in Instagram, I want to change my Instagram account user name by mistake it change so I can't not wait for 14 days, please change my name. यानी कि इनको जो है आपको इसको समझाना होगा, जो मैंने जैसा लिखा है वैसे आप सभी लोग लिख लेना, ठीक है। ये वीडियो जो है दूसरे मोबाइल में वॉच करो और एक मोबाइल में देख के आप यहाँ पे प्रोसेस करो, इससे आज का आपका जो काम जो है आसान हो जाएगा, ठीक है। आपको ये वाला कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको, अ, सबसे पहले आपको यहाँ पे ये वाला लिखने के बाद जस्ट यहाँ पे आपको आपका जो भी इंस्टाग्राम का नेम अभी यहाँ पे रखने चाहते हो, यानी कि आप जो भी आपका यहाँ पे अभी आपको name change करने वाले हो और जो नेम आपको रखना चाहिए आपको यहाँ पे जो वो नेम यहाँ पे आपको लिखना होगा, ठीक है। यहाँ पे आप लिख दो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, ये नेम मुझे अभी लिखना है, यूज़र नेम यहाँ पे लिख दो, this is my user name, okay. यहाँ पे आपको नीचे की तरफ लिख देना है, यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से this is my new user, user name, ठीक है। आपको सिंपल तरीका है, आपको यही वाला लिखना होगा, this is my new user name, और यहाँ पे आपको जो अपने यूज़र नेम को यहाँ से आप, आपको इस तरीके से मेंशन करके लिख देना है, ठीक है, ठीक है। अब इस तरीके से मेंशन करके लिखने के बाद सब कुछ चीज़ें होने के बाद सेंड के ऑप्शन पे क्लिक करो, ये आपका जो है सेंड हो जाएगा, ठीक है। अब सेंड हो जाने के बाद में आप देखना यहाँ पे, अभी यहाँ पे जो है सेंड हो जाने के बाद आपको लगभग जो है यहाँ पे कुछ ही घंटों का वेट करना चाहिए, ठीक है। आप कुछ ही घंटों का वेट करो, यहाँ से सब कुछ हटा दो, ठीक है, सब कुछ, सब कुछ हटा दो यहाँ से। उसके बाद जस्ट यहाँ पे आपको क्या करना होगा, यहाँ पे ध्यान से देख लेना, ठीक है। आप यहाँ से चले जाओ, इंस्टाग्राम को सर्च कर लो। आप थोड़ी देर के बाद यानी कि कुछ घंटों के बाद आपको ट्राई करना है, ठीक है। आप यहाँ पे देखो, मैं कुछ घंटों के बाद मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। इंस्टाग्राम को ओपन करके सबसे पहले इंस्टाग्राम को यहाँ से अपडेट कर लेना चाहिए। अपडेट करने के बाद अपने मोबाइल को थोड़े समय के लिए रख दो बाजू में, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है, कुछ ही घंटों में आपको बता दूंगा। तो फिर उसके बाद आप सभी को यहाँ पे जो है अपने मोबाइल को ओपन करना होगा, ठीक है। मैंने मोबाइल ओपन कर लिया था। उसके बाद आपने यहाँ पे जो है अपने इंस्टाग्राम को ओपन करना है, यहाँ से आपको चल जाना है यूज़र नेम्स के ऑप्शन पे, यहाँ पे आप क्लिक कर दो। आप देखना है यहाँ पे, आप यहाँ पे जो है मैं अभी यहाँ पे मेरा यूज़र नेम फिर से आपको यहाँ पे चेंज करके दिखा देता हूँ, ठीक है। आप देखो यहाँ पे मैं नंबर नेम को चेंज करता हूँ, आप यहाँ पे मेरा नेम लिख देता हूँ। यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने इस नेम के ऑप्शन पे क्लिक किया तो देखो यहाँ पे मेरा नेम जो है चेंज हो चुका है। आप प्रूफ के साथ देख लो, यहाँ पे मेरा इंस्टाग्राम का यूज़र name change हो चुका है, आप अपने सामने देख सकते हो। वीडियो पसंद है तो लाइक कर।